पाठ सत्रह, उपयोगी पेड़ पौधे। हरे भरे पेड़ पौधे और हरियाली देखकर सबको अच्छा लगता है। रंग बिरंगे फूल पेड़ पौधों पर चहचहाते सुंदर सुंदर छोटे बड़े पक्षी तथा चारों ओर फैली घास पर चलना भी सबको अच्छा लगता है। शुद्ध वायु में सांस लेना भी सबको बहुत अच्छा लगता है। बच्चों, क्या तुम यह जानते हो कि पेड़ पौधे हमारे तथा सभी जीव जंतुओं के लिए बहुत उपयोगी होते हैं? पेड़ पौधे हमें तथा अन्य सभी जीव जंतुओं को सांस लेने के लिए ऑक्सीजन देते हैं तथा कार्बन डाइऑक्साइड ग्रहण करते हैं। पेड़ पौधे पर्यावरण को स्वच्छ रखने में हमारी सहायता करते हैं। पेड़ पौधे मानव के ही नहीं, बल्कि जीव जंतुओं के भी मित्र होते हैं। कुछ पौधे हमें अनाज देते हैं, जैसे गेहूँ, चावल, मक्का और बाजरा आदि। गेहूँ के आटे से चपाती बनाकर खाई जाती है। कुछ पौधे हमें दालें देते हैं, जैसे चना, मटर, अरहर और राजमा आदि। कुछ पौधे हमें फल देते हैं, जैसे सेब, चीकू, केला, आम और अंगूर आदि। कुछ पौधे हमें सब्ज़ियाँ भी देते हैं, जैसे भिंडी, टमाटर, बैंगन और लौकी आदि। कुछ पौधों की जड़ों को हम सब्ज़ी के रूप में खाते हैं, जैसे चुकंदर, गाजर, मूली और शलजम आदि। इसी प्रकार कुछ पेड़ पौधे हमें मसाले, तेल, कपास और दवाइयाँ आदि वस्तुएँ आदि बहुत सी वस्तुएँ देते हैं। पेड़ पौधों से जब हमें इतना सब कुछ मिलता है तो हमारा भी यह कर्तव्य बनता है कि हम पर्यावरण को शुद्ध बनाने के लिए अधिक से अधिक पेड़ लगाएँ और इनकी कटाई को रोकें। बच्चों, ये पेड़ पौधे हमारी प्रकृति के रखवाले हैं। हमें इनकी रक्षा अवश्य करनी चाहिए। अब तुम भी एक संकल्प करो कि प्रतिवर्ष एक पौधा लगाओगे तथा उसकी देखभाल भी करोगे।
शब्दार्थ हरियाली, हरे भरे पेड़ पौधों का समूह, शुद्ध, साफ़, स्वच्छ, वायु, हवा, पर्यावरण, वातावरण, मानव, मनुष्य, उपयोगी, लाभदायक, कर्तव्य, फ़र्ज़, रखवाला, रक्षक, संकल्प, दृढ़ निश्चय, प्रतिज्ञा।